हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, आज हम लोग बात करने वाले हैं types of university टॉपिक के बारे में। जब से मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूं या कोई भी चीज़ें पढ़ाता हूं या अपडेट्स आती हैं, साथ ही साथ सीयूईटी आ गया, इसमें जो University ऐड हुई तो उसमें कुछ Central universities हैं, कुछ State universities हैं, कुछ प्राइवेट universities हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन था, कुछ लोगों ने मुझे पूछा भी कि सर ये कौन सी University है, State है, Central है। तो फाइनली इस वीडियो में हम लोग काफ़ी बेसिक चीज़ों के बारे में जानते हुए ये भी जानेंगे कि नंबर ऑफ universities कितनी है और यूपी को भी थोड़ा सा कवर कर लेंगे। और ये आपकी एग्जाम के भी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि पहले की अगर University की बात करें तो University चार टाइप की होती हैं अपने इंडिया में, ठीक है। वो चार टाइप्स कौन कौन सी है? पहली Central University, जिसको आप हिंदी में केंद्रीय विश्वविद्यालय कहते हैं। दूसरी है State University, राज्य विश्वविद्यालय जिसको कहते हैं। प्राइवेट University, निजी विश्वविद्यालय, और उसके बाद डीम्ड University या डीम्ड टू बी University, इसको हिंदी में भी डीम्ड University के नाम से ही जाना जाता है। अब हम लोग इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप जानते हैं। जैसे देखिए, Central University की अगर हम लोग बात करें तो Central University का मतलब वो University जो Central गवर्नमेंट द्वारा गवर्न होती हैं, या कह लीजिए कि फंडेड बाय Central गवर्नमेंट, जो Central गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड की जाती हैं, जिन्हें फंड मिलता है, उन्हें Central University कहते हैं। हम लोग अभी जानेंगे इसके नंबर्स और इसमें क्वेश्चंस भी आते हैं, उसको भी मैं बताऊंगा। ये अभी तो हालांकि अभी तो ये 54 है, ठीक है, इसमें संख्या बढ़ भी सकती है। universities का मतलब ये भी नहीं होता है कि जहाँ पे सब में सारे कोर्स चले। कुछ कुछ universities जो होती हैं वो स्पेसिफिक होती हैं, जैसे एग्रीकल्चर की University है, मेडिकल की University है, ऐसा भी होता है। इसमें इन सभी यूनिवर्सिटी, हालांकि इन दो टाइप्स में एक University का टाइप और आएगा, ओपन University, तो उससे कंफ्यूज मत होइएगा। वो ओपन University जो है वो मोड है एक तरीके से। जैसे Central University की एक और सिंगल University है इग्नू, इग्नू का नाम आप सुने होंगे, ये इसी में आती है। इग्नू जो है वो है ओपन University है, Indira Gandhi national open University, ये इसी Central University के अंतर्गत आती है। तो ये आप समझ गए होंगे। अब हम लोग दूसरा देखते हैं State University. State University की बात करें तो ऑल ओवर जितने भी हमारे कंट्री में जितने भी स्टेट्स हैं, उन सभी स्टेट्स में उनकी भी universities हैं जो कि State गवर्नमेंट फंडेड होती हैं, जिन्हें State गवर्नमेंट फंड करती है। इसका मतलब आप सिंपली ये भी समझ सकते हैं कि उनके एम्प्लॉयज़ को State गवर्नमेंट ही पे करती है, तो वो University हो जाती हैं State universities. जैसे अगर यूपी की बात करें तो यूपी में अपनी ढेर सारी State universities हैं, बिहार की State universities है, हर State की ढेर सारी State universities हैं। तो ये आप जानते होंगे, आप लोग का, आप लोग अगर किसी कॉलेज से पढ़ते होंगे तो वो जरूर किसी न किसी State University से, मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि State University से ही एफिलिएटेड हो, और यही लोग सबसे ज़्यादा एफिलिएशन देते हैं।
अब उसके बाद बात आती है प्राइवेट universities की। प्राइवेट universities निजी विश्वविद्यालय, जो कि ये State के ही अंदर आते हैं, तो इसको कभी-कभी State प्राइवेट University कहा जाता है। प्राइवेट क्या होती है कि इनको गवर्नमेंट फंड नहीं करती है, ये अपनी फीस से ही अपने पूरे University को चलाते हैं, लेकिन ये सारी universities जो हैं वो यूजीसी से अप्रूव्ड होती हैं। अभी हम लोग आगे जानेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बिना अप्रूवल के वो University चला नहीं सकते हैं। तो प्राइवेट का मतलब हो गया कि वो उन्हें कोई फंड नहीं करता है, ना, ना State गवर्नमेंट करती है ना Central गवर्नमेंट करती है। वो एक तरीके से प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, वो इतनी फी चार्ज करते हैं कि बच्चों से फी लेकर अपने इंस्टीट्यूशन को रन करा सके। और बाकी जगहों पे क्या होता है कि गवर्नमेंट हेल्प करती है, जैसे यहाँ State गवर्नमेंट हेल्प करती है, यहाँ Central गवर्नमेंट। अब आती है बात डीम्ड टू बी University या डीम्ड University. डीम्ड University एक तरीके का एक सिचुएशन है, जब भी किसी भी संस्थान को अगर State University का दर्जा दिलाना है तो उसे 10 साल, 15 साल, 20 साल उनके परफॉर्मेंस पे बेस्ड होता है कि वो कितने साल तक उनको डीम्ड University का दर्जा दिया जाता है, मतलब माना जाता है कि ये आगे चल के University बन जाएंगी, तो उस कैटेगरी की universities को डीम्ड University कहा जाता है। I hope आपको ये चार चीजें जो इंपॉर्टेंट है ये समझ में आ गई होंगी। अब उसके बाद एक क्वेश्चन इससे बनता है, हमेशा एग्जाम में आता है, पिछली बार बीएचयू के ढेर सारे आ, पेपर में ये पूछा गया था और साथ ही साथ बीए में मैक्सिमम आता है, ग्रेजुएशन, पीजी में और जनरल टेस्ट में भी इससे क्वेश्चन आ सकते हैं। वो क्वेश्चन क्या है उसको देख लीजिए, आपके सामने ये स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा है कि University ग्रांट कमीशन, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में यूजीसी कहते हैं, total number of universities in the country as on second May 2022, 2022 का ये लेटेस्ट डेटा है। इसमें हम जानेंगे कि कितनी universities अभी प्रेजेंट में ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर कंट्री में है। पहला देखिए State universities की बात की जाए तो State University सारे स्टेट्स की मिला के चार सौ तिरपन है, 453 universities हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज और जानिएगा, इन सभी universities में सारे कोर्स नहीं चलते हैं। कुछ universities किसी स्पेसिफिक स्ट्रीम या सब्जेक्ट या बैकग्राउंड के लिए होती हैं। अब दूसरा हम लोग देख लेते हैं, जिसको हमने अभी बताया था आपको डीम्ड टू बी University, ये टाइप है, इस ये कितनी है, 126 है। मतलब इनको एक ऑब्जर्वेशन पीरियड में रहती है, उसके बाद ये इनको University का दर्जा मिलता है या University स्टेटस मिलता है। तो ये कितनी है, 126। Central University की बात की जाए तो वो है 54, चौवन टोटल अभी प्रेजेंट में। इससे मैक्सिमम क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि सीयूईटी के जो भी एग्जाम्स हो रहे हैं वो एक क्वेश्चन यहाँ से पुट कर सकते हैं, तो इसको आप लोग याद रखिएगा सिंपली। और इग्नू भी इसी में आ जाएगा, इसी 54 में ही आ जाएगा। उसके बाद प्राइवेट University की बात करें, निजी विश्वविद्यालय, तो ये देखिए 410 निजी विश्वविद्यालय हैं ऑल ओवर कंट्री। ये State गवर्नमेंट के अंडर ही होते हैं, मतलब कि ये स्टेट्स में ही होते हैं, तो इनको कभी-कभी State प्राइवेट University भी कहा जाता है या प्राइवेट University, यहाँ पे ब्रैकेट में State भी लिखा होगा।
तो ये बात हो गई, आपके इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हो सकते हैं। जैसे कुछ स्टेट universities में ओपन universities भी हैं, जैसे मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं। अब हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आप अगर यूपी से हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है यूपी बीएड या और किसी एग्जाम के लिए, एंट्रेंस एग्जाम के लिए, universities एंट्रेंस एग्जाम के लिए। यहाँ पे देखिए क्या है कि Central गवर्नमेंट अपने मतलब यूपी में कितनी है वो है छः, जैसे एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, फिर उसके बाद BBAU Baba Saheb Bhimrao Ambedkar University, BHU आ जाएगा, इलाहाबाद University आ जाएगी, रानी लक्ष्मीबाई एग्रीकल्चर University आ जाएगी और राजीव गांधी एविएशन University आ जाएगी, जो कि अभी रानी लक्ष्मीबाई और जो राजीव गांधी नाम से जो एक University है ये अभी डेवलपिंग है। तो ये टोटल जो नंबर है यूपी में Central universities का वो छः है। State universities की बात करें तो वो थर्टी प्लस थ्री मतलब थर्टी थ्री है। मैंने ये इसलिए लिखा है कि तीन ऐसी University हैं जो अभी डेवलप कर रही हैं, तो आप इसको जान सकते हैं। प्राइवेट universities की बात की जाए ऑल ओवर यूपी में तो वो है थर्टी टू। तो ऐसे ही अगर आप किसी और State के हैं यूपी के अलावा तो आप समझ सकते हैं। यहीं पे State universities में ही इसी में आ जाएगी ओपन universities भी, open state university, open state university, ठीक है। जैसे यहाँ पे है यूपी राष्ट्रीय टंडन ओपन University जो है वो उत्तर प्रदेश की एक ओपन University, इसी तरीके से उत्तराखंड की भी है। तो आप अपने अपने जो भी State से बिलोंग करते हैं तो ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, और अगर आप एजुकेशनल बैकग्राउंड से हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज की अपडेट में हमने सिंपली एक अच्छे टॉपिक को डिस्कस किया। आई होप आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में और भी इंपॉर्टेंट वीडियो और क्लासेस के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.